Hello friends, group helper bot की सीरीज में आपका स्वागत है। मेरा नाम है प्रेम सिंह और आप देख रहे हैं Earning Planer. फ्रेंड्स, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको Group Help Bot के अंदर जो CAPTCHA का एक ऑप्शन दिया हुआ है उसका आप किस तरीके से यूज में ले सकते हैं और अपने ग्रुप को किस तरीके से आप यहाँ पर कंट्रोल कर सकते हैं, इसके ऊपर मैं आपको पूरी डिटेल दूंगा। तो फ्रेंड्स, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए मैं आपको मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर लेकर के चलता हूँ। तो फ्रेंड्स, आप मेरे पास में साइड में मोबाइल की स्क्रीन देख सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको जो भी बता रहा हूँ सबके सब यहाँ स्क्रीन के ऊपर दिखाई देगा, तो आपको इसी तरीके से इसको फॉलो करना है। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको सबसे पहले अपने telegram एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन कर लेने के बाद में आपको यहाँ पर अपना जो Group Help Bot है आपको सिंपली इसको स्टार्ट कर देना होगा। स्टार्ट कर देने के बाद में आपको यहाँ पर देखिए मेन्यू का एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आपको सेटिंग वाली कमांड दे देनी होगी। इसको देने से क्या होगा कि आपके जितने भी ग्रुप्स के अंदर आपने आप एडमिन हो, एडमिन या फिर बोल सकते हैं ओनर हो, आप जिन भी ग्रुप्स के अंदर ओनर हो उन सभी ग्रुप्स की यहाँ पर लिस्ट आ जाएगी। तो सिंपली आपको जिस भी ग्रुप को ऑपरेट करवाना है इस बोर्ड से, आपको सिंपली उस ग्रुप को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। मेरे यहाँ पर सिर्फ एक ही ग्रुप है तो यहाँ पर सिर्फ ग्रुप नंबर एक आ चुका है, नाम ही मेरे ग्रुप नंबर एक है तो यहाँ पर ग्रुप नंबर एक आ चुका है। मैं सिंपली इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। इस पर क्लिक करते आपके सामने पूरा के पूरे मेन्यूज जो है वो खुल के आ जाएगी। हमारे चैनल के ऊपर इन सभी के अच्छे से एक सेपरेटेड वीडियोस के माध्यम से मैंने अच्छी से ये चीज़ें मैंने लाइव दिखाते हुए मैंने अच्छे से इनको बताया। अगर आपको इनको यूज़ करना नहीं आता है तो आप सिंपली प्लेलिस्ट पे जाकर के सबको देख सकते हैं। प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सिंपली वहां जाकर के आप लोग प्लीज़ एक बार उस प्लेलिस्ट को विजिट जरूर कर लीजिएगा। तो हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देख लीजिए आपको CAPTCHA का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको सिंपली इस CAPTCHA वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना होगा। CAPTCHA के ऊपर क्लिक कर देने के बाद में आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। आपको सिंपली यहाँ पर क्या करना है, सिंपली एक्टिव वाला एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने से यहाँ पर अब क्या है कि आपका जो CAPTCHA वाला ऑप्शन है वो अब यहाँ पर एक्टिवेट हो चुका है। अब आपको यहाँ पर इनको कस्टमाइज करना होगा अपने हिसाब से, किस तरीके से आप यूजर को यहाँ पर हैंडल करना चाहते हैं जब वो आपके ग्रुप को ज्वाइन करे। फ्रेंड्स, जो CAPTCHA वाले जो ऑप्शन है ये जब भी वर्क करता है जब कोई यूजर, नया यूजर आपके ग्रुप के अंदर ज्वाइन करता है। तो मैं आपको समझा देता हूँ किस तरीके से आप इसको यूज कर सकते हैं। सबसे पहले बात आती है यहाँ पर टर्न ऑन की और टर्न ऑफ की। तो देखिए फ्रेंड्स, एक्टिव करना मैंने आपको बता दिया, और ये जो टर्न ऑफ लिखा हुआ है इसका मतलब होता है कि ये जो है ना अब डीएक्टिवेट हो जाएगा इस पर क्लिक करते ही, ठीक है। यहाँ पर मोड दिया हुआ है। अब मोड के अंदर क्या होगा फ्रेंड्स, मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। फ्रेंड्स, मोड के ऊपर क्लिक कर देने के बाद में यहाँ पर देख लीजिए अपने को इसको ये जो पूरा पोर्शन है इसका, ये जितने भी आपके सामने ऑप्शंस आ रहे हैं इनको यहाँ पर आपको तीन पार्ट में डिवाइड कर देना होगा, ठीक है। यहाँ पर तीन पार्ट में कैसे डिवाइड करना है मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए, पहला पार्ट तो हो गया अपना ही मोड वाला, जिसके अंदर अपने टोटली हो जाते हैं छः ऑप्शंस, ठीक है। फ्रेंड्स, वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए इस वाली वीडियो के अंदर मैं आपको सिर्फ तीन ही ऑप्शंस इसके अंदर बताऊंगा। तीन मोड को आपको किस तरीके से यूज़ में लेना है वो मैं आपको बताऊंगा। बाकी के जो तीन बचेंगे वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर समझा दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर अब ये आपके सामने छह ऑप्शंस आ रहे हैं। यहाँ पर सेकंड वाला पार्ट क्या होना चाहिए आपका, ये वाला पार्ट में डिवाइड कर देना है, टाइम, पेनल्टी और ये कस्टमाइज मैसेज, साथ में सिलेक्ट टॉपिक, ठीक है। ये हो गया अपना सेकंड पार्ट, ये तो हो गया अपना फर्स्ट वाला पार्ट, ये हो गया अपना सेकंड पार्ट, और थर्ड पार्ट हो गया अपने डिलीट सर्विस मैसेजेस, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये टोटली तीन पार्ट में आपको इसी तरीके से इसको डिवाइड कर देना ताकि आप अच्छे से इसको समझ सको, ठीक है। अब मैं आपको फर्स्ट वाला पार्ट ढंग से समझा देता हूँ कि किस यूज़ में आता है। देखो फ्रेंड्स, अपना जो कैप्चर है उसके भी कई सारे मोड होते हैं, ठीक है। जैसा कि हो गया बटन, एक है यहाँ पर दे रखा है रिकैप्चा, एक दे रखा है यहाँ पर प्रेजेंटेशन, एक दे रखा है रेगुलेशन, मैथ्स और क्विज। फ्रेंड्स ये मैं आपको लाइव करके दिखाऊंगा ग्रुप के अंदर किस तरीके से ये वर्क करते हैं, बट फिलहाल मैं आपको थोड़ा सा इनको एक्सप्लेन कर दूं ताकि आपको आइडिया हो जाए, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर अभी मैं आज आपको समझाने वाला हूँ बटन का, रिकैप्चा का और प्रेजेंटेशन का, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपली मैं बटन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। मैंने सिंपली बटन के ऊपर यहाँ पर क्लिक कर दिया है। बटन के ऊपर क्लिक कर देने के बाद में क्या करना है आपको, यहाँ पर देख लीजिए आपको सेकंड पार्ट में आना है आप, ठीक है। सेकंड पार्ट में अपना आ जाता है टाइम, पेनल्टी, कस्टमाइज मैसेज और सिलेक्ट टॉपिक, ठीक है। फ्रेंड्स बटन वाला जो ऑप्शन है इसके अंदर आपको सिलेक्ट टॉपिक वाला, ठीक है, यहाँ पर ये जो टाइमिंग वाला है, ये ये दोनों ऑप्शंस आपके कोई भी यूज़ में नहीं आने वाले हैं, ठीक है। तो आप इन दोनों ऑप्शंस को भूल जाइए बटन वाले ऑप्शन के अंदर सिर्फ, ठीक है। यहाँ पर अभी देख लीजिए आप अपने काम आएगी पेनल्टी और आएगी अपने यहाँ पर कस्टमाइज मैसेज, ठीक है। इन दोनों का यूज़ कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ। आपको सिंपली क्या करना है, सबसे पहले पेनल्टी के ऊपर क्लिक कर देना है। पेनल्टी के ऊपर जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर देख लीजिए आपके सामने तीन ऑप्शंस आएंगे। तीन ऑप्शन कौन से आएंगे, एक तो आएगा आपके, आपके सामने बैन का, एक आएगा म्यूट का, एक आएगा यहाँ पर किक का। देखिए फ्रेंड्स, बैन के अंदर क्या होता है कि यदि कोई भी यूज़र आपके ग्रुप को ज्वाइन करता है और आपने कोई कैप्चर लगा रखा है, अगर वो यूज़र कैप्चर को फॉलो नहीं करता है, मतलब कैप्चर को सॉल्व नहीं करता है, तो सिंपली आपने जो भी यहाँ पर पेनल्टी सेट करनी है, बैन वाली अगर आपने सेट कर रखी, तो वो क्या होगा, आपके ग्रुप से बैन हो जाएगा। बैन होने का मतलब है कि वो आपके ग्रुप को इन फ्यूचर ज्वाइन नहीं कर पाएगा जब तक कि आप उसे अपने ग्रुप में अनबैन नहीं कर देते हो, ठीक है। किक वाले ऑप्शन में क्या होता है फ्रेंड्स, जो भी यूज़र है अगर वो यूज़र ज्वाइन करता है और आपके द्वारा लगाए गए कैप्चर को सॉल्व नहीं करता है तो उसी टाइम पर वो यूज़र जो है ना वो आपके ग्रुप से निकाल दिया जाएगा बाहर, ठीक है। और वो चाहे तो फिर से ज्वाइन कर सकता है, ठीक है। बैन के अंदर तो फिर से ज्वाइन नहीं कर सकता था, बट किक के अंदर वो फिर से ज्वाइन कर सकता है, ठीक है। यहाँ पर म्यूट वाला ऑप्शन में क्या होता है फ्रेंड्स, आपके ग्रुप के अंदर अगर कोई भी यूज़र ज्वाइन करता है और आपके द्वारा लगाए गए कैप्चर को जब तक वो सॉल्व नहीं करेगा ना, तब तक वो आपके ग्रुप के अंदर मैसेज ही नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो इनको किस तरीके से यूज़ में लेना है वो मैं आपको समझा देता हूँ। तो सिंपली मैंने यहाँ पर देख लीजिए म्यूट वाला एक ऑप्शन है, मैं सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। फ्रेंड्स ज़्यादातर मैं यही रिकमेंड करूँगा आपको कि आप यहाँ पर म्यूट के ऊपर ही इसे रहने दीजिए। अगर आप इसे किक या बैन के ऊपर कर देंगे तो खामखा आपके ग्रुप के अंदर से मेंबर्स जो है वो कम होते जाएंगे और कम होते होते आपके ग्रुप के मेंबर्स जीरो हो जाएंगे। तो इससे अच्छा है कि आप म्यूट पे रखिए। अगर आपको कुछ लगाना ही है कैप्चर वाला सिस्टम तो म्यूट पे रहने दीजिए इसको। बाकी मैंने इन दोनों को आपको समझाने के लिए मैंने आपको बताया है, ठीक है। तो सिंपली अपना एक पेनल्टी वाला ऑप्शन कंप्लीट हो चुका है। अब आप बारी आती है यहाँ पर अपने कस्टमाइज मैसेज की। तो, तो सिंपली आपको यहाँ पर कस्टमाइज मैसेज वाला जो ऑप्शन है आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना होगा।
कस्टमाइज मैसेज के ऊपर क्लिक करते ही यहाँ पर आपके सामने चार ऑप्शंस खुल के आ जाएंगे। फ्रेंड्स जो ऊपर वाले जो दो ऑप्शन है फ्रेंड्स ये एक ही है, यहाँ पर आप टेक्स्ट मैसेज को सेट कर सकते हैं और सी के अंदर क्लिक करके आप अपने कस्टमाइज मैसेज जो भी आपने मैसेज सेट किया है टेक्स्ट मैसेज को, वो मैसेज आप सी के ऊपर क्लिक करके देख सकते हैं। बटन के अंदर क्या कर सकते हैं आप, बटन के अंदर आपने जो बटन आपने लगाया है वो बटन को आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं और यहाँ पर सी के ऊपर आप क्लिक करके बटन के सामने वाला जो ऑप्शन है आप उसके ऊपर क्लिक करके आप यहाँ पर बटन जो भी आपने सेट किया उसे देख सकते हैं कि आपने कौन सा बटन यहाँ पर लगाया हुआ है। अब फ्रेंड्स बात आती है कि जो टेक्स्ट है और ये बटन है ये किस काम आएंगे। तो फ्रेंड्स देखिए अपन ने यहाँ पर बटन वाले ऑप्शन को चूज़ किया, ठीक है। मोड अपना जो CAPTCHA का मोड है वो अपन ने बटन वाले को सिलेक्ट किया। तो बटन के अंदर आपको एक तो टेक्स्ट लिखना पड़ेगा, तो सिंपली आपको सबसे पहले टेक्स्ट वाला जो ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक कर देना होगा, ठीक है। मैं क्लिक कर देता हूँ टेक्स्ट के ऊपर। अब यहाँ पर देख लीजिए इतने सारे यहाँ पर कमांड्स आ चुकी है। फ्रेंड्स इन कमांड्स को मैं फिर से नहीं बताने वाला हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी पीछे वीडियो के अंदर मैंने अच्छे से इन कमांड्स को बताया है कि इस तरीके से वर्क करती है कमांड, ठीक है। तो उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आपको वीडियो के आई बटन के ऊपर आपको दिखाई दे जाएगा, तो आई बटन के ऊपर आप जाकर के उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। उसके अंदर मैंने अच्छे से बारीकी से बताया कि ऑप्शन है ना किस तरीके से वर्क करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप ना टेक्स्ट मैसेज यहाँ पर सेट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर एक मैसेज को सेट कर देता हूँ। मान लीजिए मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर मैं लिख देता हूँ H E double L O hello C L I C K click on B U double T O N, ठीक है। मैंने यहाँ पर क्लिक ऑन बटन लिख दिया, साथ ही में मैं एक यहाँ पर निशान भी लगा देता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने निशान भी लगा दिया। सिंपली मैं इसको यहाँ पर सेंड कर देता हूँ। सेंड करते यहाँ पर देख लीजिए लिखा हुआ आ गया है कि मैसेज सेट, यानी कि आपका जो मैसेज है यानी कि टेक्स्ट मैसेज है वो सेट हो चुका है, ठीक है। मैं सिंपली बैक के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। बैक के ऊपर क्लिक कर देने के बाद में अपना जो टेक्स्ट मैसेज है वो सेट हो चुका है फ्रेंड्स, बट अभी आपको बटन सेट करना होगा। बटन सेट करने के लिए सिंपली बटन वाला एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। बटन के ऊपर क्लिक कर देने के बाद में आपको बटन का जो भी नाम देना है आपको वो लिख दीजिए, ठीक है। जैसे मैं चाहता हूँ यहाँ पर लिख देता हूँ मैं C L I C K click H E R E, ठीक है। क्लिक here मैंने लिख दिया और इसको सेंड कर दिया। सेंड करते देख लीजिए बटन का जो टेक्स्ट है वो यहाँ पर सेव हो चुका है, लिखा हुआ आ चुका है। मैं सिंपली बैक के ऊपर क्लिक करता हूँ, ठीक है। अब अपना जो बटन वाला जो मोड था अपन ने सेलेक्ट किया था वो अपना यहाँ पर कंप्लीट हो गया। बस इतना सा ही काम है फ्रेंड्स यहाँ पर बटन वाले में। अब मैं बैक जाता हूँ और अपना जो सेकंड telegram अकाउंट है उससे ओपन करके और ज्वाइन करके दिखाता हूँ ग्रुप को क्या आता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं अपने सेकंड वाला जो telegram अकाउंट है उसके ऊपर आ चुका हूँ। सिंपली मैं यहाँ पर अपना जो ग्रुप था उसका लिंक मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ और ग्रुप को ज्वाइन करता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने इसके ऊपर क्लिक किया और ज्वाइन के ऊपर जैसे मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पर देख लीजिए यहाँ पर म्यूट कर दिया गया मुझे। मैं यहाँ पर देख लीजिए मैसेज सेंड नहीं कर पा रहा हूँ। साथ ही मैं यहाँ पर देख लीजिए जो मैंने टेक्स्ट यहाँ पर सेट किया था वो टेक्स्ट आ चुका है। यहाँ पर देखिए क्लिक here का जो मैंने टेक्स्ट यहाँ पर सेट किया था बटन का, वो बटन भी यहाँ पर आ चुका है। अब देख लीजिए मैं जैसे इस बटन के ऊपर क्लिक करूंगा ना, ये देख लीजिए लिखा हुआ आ गया Well done, you are solve the captcha, you can now write write in this group, ठीक है। यानी कि आपका जो कैप्चर वो सक्सेसफुली सॉल्व हो चुका है और अब आप इस ग्रुप के अंदर मैसेज कर सकते हैं। तो सिंपली मैं ओके के ऊपर क्लिक करता हूँ, आप देख लीजिए मैं यहाँ पर मैसेज कर सकता हूँ, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, ठीक है। इस तरीके से कोई भी यूजर अगर आपके ग्रुप को ज्वाइन करता है तो उसको भी इसी तरीके से देखने को मिलेगा बटन वाले ऑप्शन में, ठीक है। तो फ्रेंड्स I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि बटन वाला जो ऑप्शन है वो किस तरीके से आपको यूज में लेना है। अब मैं अपने जो मेन अकाउंट है उसके ऊपर दोबारा से मैं आ जाता हूँ। मेन अकाउंट के ऊपर आने के बाद में यहाँ पर आपको फिर से ग्रुप हेल्पर को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर ओपन कर देने के बाद में यहाँ पर देखिए अपना ये जो मोड था बटन वाला ये कंप्लीट हो चुका है। मैं मोड के ऊपर वापस से क्लिक कर देता हूँ। मोड के ऊपर क्लिक करते से ही यहाँ पर अब बारी आती है यहाँ पर रीकैप्चा की। ये जो रीकैप्चर वाला ऑप्शन है वो किस तरीके से वर्क करता है, तो सिंपली मैं रीकैप्चा के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करते ही यहाँ पर देख लीजिए इसके ऊपर राइट का चिन्ह आ चुका है, अपना मोड जो है वो यहाँ पर सिलेक्ट हो चुका है। अभी फ्रेंड्स ये जो है ना ये अपना पार्ट वन है, ठीक है, जिसके अंदर मैंने बताया था आपको मोड सेलेक्ट करना पड़ता है, ये अपना हो गया पार्ट वन। अब बारी आती है अपने पार्ट टू की, जिसके अंदर अपन उसके मैसेज को कस्टमाइज करते हैं, ठीक है। तो पार्ट टू के अंदर अपना क्या था, पार्ट टू के अंदर अपना था टाइम, पेनल्टी, कस्टमाइज मैसेज और सिलेक्ट टॉपिक, ये मैंने आपको बताया था। तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्या होता है टाइमिंग के अंदर, यहाँ पर देख लीजिए टाइमिंग का यहाँ पर अब क्या यूज़ है। फ्रेंड्स टाइमिंग के अंदर आप यहाँ पर टाइम सेट कर सकते हैं कि कितनी देर के अंदर वो जो कैप्चर है वो सॉल्व करे। जैसे कि फ्रेंड्स मान लीजिए मैं टाइमिंग के ऊपर क्लिक करता हूँ, इस पर क्लिक कर देने के बाद में यदि मान लीजिए मैं चाहता हूँ कि पंद्रह सेकंड के अंदर अंदर अगर कोई भी यूज़र captcha को सॉल्व नहीं करता है तो वो म्यूट हो जाएगा। म्यूट मतलब कि अपने जो पेनल्टी लगाई हुई है वो पेनल्टी उसके ऊपर लग जाएगी, ठीक है। तो सिंपली मैंने यहाँ पर देख लीजिए पंद्रह के ऊपर कर, राइट का चिन्ह आ रखा है। अगर आप चाहते हो तो तीस सेकंड का भी कर सकते हैं, एक मिनट का कर सकते हो, मैक्सिमम आप यहाँ पर आधा घंटे का कर सकते हैं, ठीक है। मिनिमम यहाँ पर पंद्रह सेकंड है, मैक्सिमम यहाँ पर आधा घंटा है, ठीक है। तो सिंपली मैंने पंद्रह सेकंड के ऊपर ऑलरेडी यहाँ पर चेक था, तो मैं सिंपली बैक के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। तो मैं सिंपली यहाँ पर अपना ये वाला टाइमिंग वाला पोर्शन कंप्लीट हो जाता है। अब बारी आती है यहाँ पर पेनल्टी की। तो फ्रेंड्स पेनल्टी का मैंने आपको समझा दिया है किस तरीके से वर्क करता है, बटन वाले के अंदर मैंने आपको समझा दिया था। कस्टमाइज मैसेज के अंदर मैं क्लिक करता हूं तो कस्टमाइज मैसेज के अंदर वापस से वही टेक्स्ट और वही बटन यहां पर आ चुका है। फ्रेंड्स अपन ने जो बटन वाला जो मोड था, ठीक है, मोड अपन ने बटन वाला इससे पहले मैंने आपको दिखाया था लाइव, वही जो टेक्स्ट और बटन अपन ने जो वहां पर करे थे ना, सेट किए थे, वही टेक्स्ट और बटन यहाँ पर भी आ जाएंगे। आपको दोबारा से सेट करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, आप अगर चेंज करना चाहें तो यहाँ पर टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करके चेंज कर सकते हैं, बटन के ऊपर क्लिक करके बटन का टेक्स्ट चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर उसको चेंज नहीं करूँगा, जो मेरा पहला जो बटन वाला मोड था अपना वाला, उसके अंदर मैंने सेट किए थे, वही मैं इसको रखना चाहता हूँ। सिंपली अपना ये जो काम है कंप्लीट हो गया पार्ट टू का, ठीक है। पार्ट थ्री का भी अपना कोई काम नहीं है, ठीक है, उसको मैं बाद में समझाऊंगा किस काम का आता है पार्ट थ्री, ठीक है। मैं सिंपली अपने सेकंड वाला टेलीग्राम अकाउंट के ऊपर चले जाता हूँ। सेकंड वाले टेलीग्राम अकाउंट के ऊपर आने के बाद में सिंपली मैं यहाँ पर अपना जो ग्रुप है उसका लिंक को यहाँ पर पेस्ट करके इसे सर्च करता हूँ और ये रहा अपना ग्रुप, मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर ज्वाइन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, ज्वाइन के ऊपर क्लिक करते से ये जो मैसेज है वो आ चुका है। देखिए फ्रेंड्स, अब अब यहाँ पर क्या है फ्रेंड्स, आपको 15 सेकंड में यहाँ पर वेट कर लेता हूँ। 15 सेकंड के अंदर अंदर क्या है यहाँ पर ये मैसेज डिलीट हो जाए। फ्रेंड्स 15 सेकंड के अंदर अंदर का मुझे ये जो कैप्चर है उसे सॉल्व करना रहता है।
बट फ्रेंड्स 15 सेकंड के अंदर मैं नहीं करता हूँ CAPTCHA सॉल्व तो ये मैसेज जो है वो यहाँ से डिलीट हो जाएगा। अभी आप देख लीजिएगा 15 सेकंड ही कंप्लीट हो और ये देख लीजिए मैसेज जो है वो डिलीट हो चुका है। अब मैं यहाँ पर वापस से मेरे को क्या करना पड़ेगा, वापस से मुझे इस ग्रुप को लिफ्ट करना पड़ेगा और फिर से इसको मेरे को ज्वाइन के ऊपर यहाँ पर सर्च करना होगा ग्रुप के लिंक से इसको, और फिर से मुझे इसके ऊपर क्लिक करके और इसे ज्वाइन करना पड़ेगा, तभी मुझे ऑप्शन मिलेगा फिर से कैप्चर को सॉल्व करने का। जैसे मैंने इसको ज्वाइन पे क्लिक कर दिया है और यहाँ पर अभी जो कैप्चर है ये, और ये जो अपना कैप्चर है ये यहाँ पर देख लीजिए आ चुका है। अब सिंपली मैं जल्दी से क्लिक here के ऊपर क्लिक करता हूँ और क्लिक here के ऊपर क्लिक करते ही अपना यहाँ पर देख लीजिए कंप्लीट हो चुका है। देख लीजिए आपके सामने मैंने किया, यहाँ पर क्लिक करते से अपना कैप्चर जो सॉल्व हो चुका है। बटन वाले ऑप्शन के ऊपर क्या हो रहा था फ्रेंड्स, आप सिर्फ जैसे बटन के ऊपर क्लिक कर रहे थे ना, तो क्लिक करते से अपना कैप्चर जो है वो फिल हो चुका था, ठीक है। वहाँ पर अपने को कोई लिंक पर जाने की जरूरत नहीं थी। बट फ्रेंड्स रिकैप्चर जो मोड है उसके अंदर जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो क्लिक करते से ही आपको एक वेबसाइट पे जाना पड़ेगा, वहाँ पर जाते से ही अपना जो कैप्चर है वो ऑटोमेटिकली फिल हो जाता है और आप डायरेक्टली ग्रुप के ऊपर रिडायरेक्ट हो जाते हो। देख लीजिए मैं यहाँ पर ग्रुप के ऊपर आ चुका हूँ और मेरा जो कैप्चर फिल हो चुका है पंद्रह सेकंड के अंदर अंदर। आप ये टाइम को बढ़ा भी सकते हैं, आप ये टाइम को घटा भी सकते हैं, मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है। तो I hope आपको ये रिकैप्चर वाला जो मोड है ये आपको समझ में आ गया होगा। तो हम आगे बढ़ते हैं। अब मैं अपने मेन अकाउंट के अंदर चला जाता हूँ। तो सिंपली यहाँ पर मैं अपने मेन अकाउंट के ऊपर आ चुका हूँ। मैं यहाँ पर ग्रुप हेल्प को ओपन कर लेता हूँ और इसके ऊपर अपना जो मोड वाला जो ऑप्शन है, अपना जो पार्ट नंबर वन है, मैं सिंपली इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अपन ने बटन वाले पार्ट को रिकवर कर लिया है, यहाँ पर अपन ने जो रिकैप्चर वाला है इसको भी अपन ने कवर कर लिया है और यहाँ पर अब बच रहा है अपना लास्ट प्रेजेंटेशन का। तो सिंपली प्रेजेंटेशन वाला ऑप्शन क्या काम आता है फ्रेंड्स, मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। प्रेजेंटेशन के अंदर क्या होता है ये मैं आपको लाइव करके दिखाता हूँ। तो सिंपली यहाँ पर देख लीजिए अपने आते हैं सेकंड पार्ट के ऊपर, जहाँ पर अपन मैसेज को कस्टमाइज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सेकंड पार्ट के अंदर क्या क्या आता है, अपना टाइम आता है, पेनल्टी आती है, कस्टमाइज मैसेज आता है, सिलेक्ट टॉपिक आता है, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पर क्या करना होता है, यहाँ पर सबसे पहले आपको टाइम सेट करना होगा, ठीक है। मैं टाइम के ऊपर क्लिक करता हूँ और टाइम के अंदर मेरा पंद्रह सेकेंड ही सही है तो मैं इसको नहीं छेड़ूंगा, ठीक है। यहाँ पर पेनल्टी है, पेनल्टी अपनी म्यूट थी पहले से ही, वही म्यूट यहाँ पर है तो मैं इसको भी नहीं छेड़ूंगा। यहाँ पर मैं कस्टमाइज मैसेज के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देख लीजिए अब यहाँ पर बटन का ऑप्शन नहीं आ रहा है फ्रेंड्स, यहाँ पर सिर्फ टेक्स्ट का ऑप्शन आ रहा है। सिंपली आप इस टेक्स्ट के ऊपर क्लिक कीजिए, क्लिक करने के बाद में यहाँ पर जो भी टेक्स्ट हो आपका वो यहाँ पर एंटर कर दीजिए। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ H E double L O hello, इसको लिख करके मैं यहाँ पर सेंड कर दिया और अपना जो मैसेज है वो देख लीजिए सक्सेसफुली सेट हो चुका है। अब सिंपली आपको यहाँ पर बैक के ऊपर क्लिक कर देना है। बैक के ऊपर क्लिक करने के बाद में फ्रेंड्स हो गया इसका काम, बस इतना ही था फ्रेंड्स। यहाँ पर देख लीजिए अब क्या होता है, यहाँ पर मैं आपको अपने सेकंड जो telegram अकाउंट है उसके ऊपर जाकर के दिखा देता हूँ। मैं सिंपली अपना सेकंड telegram अकाउंट को ओपन कर लेता हूँ। ओपन कर लेने के बाद में मैं अपना जो ग्रुप है उसे यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ, लिंक को पेस्ट किया, ये आ गया अपना ग्रुप। मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ और सिंपली इसके ऊपर ज्वाइन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर प्रेजेंटेशन में क्या करना होगा, मुझे जल्दी से पंद्रह सेकंड के अंदर अंदर कुछ भी मैसेज मुझे टाइप करके सेंड कर देना होगा। अगर मैं ऐसा नहीं करता हूँ तो ये जो है ना म्यूट कर देगा मेरे को बोट। तब देख लीजिए खुद आपके सामने मैं देख लीजिए यहाँ पर कुछ भी मैसेज सेंड नहीं कर रहा, ठीक है। पंद्रह सेकंड का टाइमर कंप्लीट होने दीजिए, पंद्रह सेकंड बाद में ये देख लीजिए यहाँ पर मुझे इस ग्रुप से निकाल दिया गया है, ठीक है, और यहाँ पर मैं मैसेज नहीं कर पाऊँगा, ठीक है। अब इस चीज़ को सही करने के लिए आपको क्या करना होगा, वापस से इस ग्रुप को लिफ्ट करना होगा। लिफ्ट करने के बाद में मैं यहाँ पर फिर से इस ग्रुप को सर्च करूँगा और सर्च कर देने के बाद में ये रहा अपना ग्रुप, मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, ज्वाइन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। ज्वाइन के ऊपर क्लिक कर देने के बाद में अब यहाँ पर देख लीजिए, जैसे मैं ज्वाइन के ऊपर क्लिक करता हूँ, यहाँ पर देख लीजिए मुझे इसकी तरफ से मैसेज आ चुका है, जो भी मैसेज अपन ने सेट किया था, और जल्दी से मैं यहाँ पर कुछ भी टाइप करके और यहाँ पर सेंड कर देता हूँ। अभी सेंड करते हैं, यहाँ पर देख लीजिए welcome message, तो खैर अपन ने पहले मैंने बता ही चुका हूँ वीडियो में, वही welcome message है फ्रेंड्स ये, ठीक है। अब यहाँ पर देख लीजिए मेरे को यहाँ पर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं, मैं यहाँ पर आराम से यहाँ पर मैसेजेस कर सकता हूँ। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप अपने ग्रुप को ऑपरेट कर सकते हैं रिकैप्चर वाले ऑप्शन से। फ्रेंड्स अभी अपनी वीडियो जो है वो कंप्लीट नहीं हुई है, यहाँ पर अभी इसका पार्ट वन ही कंप्लीट हुआ है, ठीक है फ्रेंड्स। इसका मैंने पार्ट वन कंप्लीट हुआ है, ज़्यादा वीडियो लंबी हो चुकी है ऑलरेडी और ज़्यादा लंबी नहीं करना चाहता, इसलिए मैं अब इसका सेकेंड पार्ट आएगा, उसके अंदर बाकी के जो तीन ऑप्शन हैं उन तीन ऑप्शन को मैं उसके अंदर अच्छे से आपको बताऊँगा। तो फ्रेंड्स I hope मैंने यहाँ पर अच्छे से आपको चीज़ें समझाई होंगी और आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिएगा, और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम इस चैनल के ऊपर अर्निंग से रिलेटेड ट्रिक्स लेकर के आते हैं, साथ ही में टेक्नोलॉजी से रिलेटेड भी हम यहाँ पर वीडियोस को प्रोवाइड करते हैं, ताकि आप लोग टेक्नोलॉजी भी सीखें, साथ ही के अंदर उनसे अर्निंग भी कर सकें। अभी हम लोग और भी सीरीज लाने वाले हैं जिसके अंदर आप telegram से, व्हाट्सएप से किस तरीके से अर्निंग कर सकते हैं, बट उससे पहले हम आपको इसके जो कुछ बेसिक्स हैं वो आप आपको यहाँ पर थोड़ा सा सिखा रहे हैं। जब आप सीख जाओगे उसके बाद में हम अर्निंग से रिलेटेड चीज़ें भी लेकर के आएंगे। तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।